हलो बच्चो, 14 चेप्टर वोटर बहुत इंपोर्टेंट बहुत बढ़िया चेप्टर है, इसको शुरू कर रहे हैं आप सब जानते हैं कि पानी हमारे लिए कितना नेसेसरी है, हम कितने सारे काम करते हैं पानी से, वोटर से जैसे कपड़े धोना, नहाना और बरतन साफ करना, घर की सफाई करना, गाड़ी साफ करना, इरिगेशन, पेड़ पोधों में पानी चाहिए है तो लगबग हमारे जिन्दगी में बहुत ही इंपोर्टेंट रोल है, तकरीबन सारे सारे कामों में, खाना बनाने में, हम पानी का यूज करते हैं अब बात ये आती है कि हमें पानी मिलता कहां से, वेर डूवी गेट वाटर फ्रॉम, हमें पानी कहां से मिलता है वी ड्रॉव वाटर फ्रॉम ए रिवर, स्प्रिंग, पॉन, वेल और हैंट पंप, तो हमें नदी नालों से, जहरनों से, कुए से, हैंट पंप से पानी मिलता है, ठीक है बट बात ये कि टैप में भी तो कहीं से पानी आया होगा, तो टैप में पानी लाने के लिए हमने, रिवर या फिर पॉन, वेल या हैंट पंप इनहीं का यूज़ करके हमने, पहले घर की टंकी में पानी भरा और फिर उससे हमने, टैप से उस पानी को लिया, ठीक है? क्या आपको पता है, do you know that about two-third of earth is covered with water, मतलब 100% का 66.6% जो है वो सिर्फ पानी है अर्थ के उपर, ठीक है? क्या है, in the form of oceans and seas, तो ocean और sea का हमारी life में एक बहुत ही important role है, जो पानी आ रहा है, वो ocean and sea से direct नहीं आ रहा है, बट indirectly ये पानी इन में से ही आ रहा है, तो कैसे आ रहा है, ये भी पढ़िएंगे अभी हम आगे, ठीक है, the water in sea and oceans has many salt dissolved in it, इसके अंदर बहुत सारा नमक होता है इसलिए इसका टेस्ट जो सलीन होता है, ये drinking के लिए fit नहीं होता है, ठीक है, फिर भी, oceans play an important role in supplying the water that we use, तो ये कैसे होता है, इसको जानने से पहले हमें water cycle पढ़ना पड़ेगा, तो water cycle में आप पहले एक example से सीखो, disappearing trick of water, जब हम कपड़े धोके सुखाते हैं बाहर दूप म तो वो सुख कैसे जाते हैं, उनके अंदर जो पानी था, वो कहां चला गया, वो disappear कहां हो गया है, तो वो जो पानी था, sunlight की presence में, वो उसके vapors में convert होके, water vapors बन के और atmosphere में चला गया, और atmosphere में चला गया, तो फिर से, अब अब उसी बात पे आते हैं, कि oceans कैसे help करते हैं, हमा वेपर में convert होता रहता है, पानी की भाब बनती रहती है, और वहां से फिर वो बारिश की form में, फिर से हमें मिल जाता है, जब बारिश होती है, तो हमें फिर से पानी मिल जाता है, जिससे हम rivers, ponds, या फिर lakes में स्टोर कर लेते हैं, और फिर से हम उसको use कर लेते हैं, ठीक है loss of water by plants आपने पढ़ा होगा respiration topic आपने पढ़ा होगा sorry transpiration आपने topic पढ़ा होगा transpirate करते हैं plants उनके पत्तों में से थोड़े थोड़े पानी की water vapors जो है in the atmosphere वो release करते रहते हैं इसे ही हम कहते हैं loss of water by plants ठीक है अब बात करें कि clouds कैसे बनते हैं तो जब आप जैसे आप कांच के glass में या स्टील के glass में ठंडा पानी लेते हो या फिर उस पानी में बरफ डाल लेते हो तो उस glass के बाहर जो आपको water vapors दिखाई देती है छोटी छोटी पानी की बूंदर दिखाई देने लेगेगी आपको ग्लास के उपर ज़्यादा जब ठंडा पानी डालेंगे हैं उसमें तो जो water vapors आई हैं इसका मतलबी है कि जो atmosphere में जो नमी थी जो इसके आजपास जो हवा में जो नमी थी जो water vapors थे वो ठंडे होके इसके उपर चिपक गए है इसलिए हमें इसके बाहर ऐसे वो water vapors दिखाई देते हैं तो सेम ऐसे ही clouds बनते हैं जब water vapors हैं वो ठंडी हो जाती हैं जब ठंडी हवा उनके आजपास से बहती है तो water vapors ठंडी होके बादल बना लेती हैं और बारिश हो जाती है ठीक है और बारिश होके जो पानी है वो फिर से नदी नालों में बहता हुआ फिर से नदियों में बहके और शिंस तक चला जाता है तो ये एक पूरा साइकल बन गया जिसे हम आगे पढ़ेगे तो आज के लिए बच्चों इतना ही पढ़ाई करते रहें बाबाई